Hello DC fans, welcome back to my channel Dastan TV. तो मैंने कुछ दिन पहले वीडियो बना के आपको बताया था कि कुछ सो कॉल्ड Scoopers एक तरीके से फेक न्यूज़ फैला रहे थे कि Flash Movie की टेस्ट स्क्रीनिंग हुई है और रिव्यूज़ बहुत ज़्यादा नेगेटिव मिले हैं। बाद में फिर उनके वो ट्वीट्स फेक साबित हुए थे, लेकिन अब उसके कुछ दिन बाद सच में अब एक टेस्ट स्क्रीनिंग हुई है Flash Movie की और इसमें कुछ बहुत इंटरेस्टिंग इन्फॉर्मेशन हम लोग को देखने को मिल रही है। सबसे पहले टेस्ट स्क्रीनिंग का जो रिस्पॉन्स है वो as it is positive response है। कुछ तो इसे बैटमैन के लेवल का भी कह रहे हैं, जो रॉबर्ट पैटिंसन की बैटमैन थी उस लेवल का कुछ लोग कह रहे हैं कि ये मूवी है। बाकी लोग एक पॉजिटिव रिस्पॉन्स दे रहे हैं। नेगेटिव रिस्पॉन्स एक ही देखने को मुझे मिला जिसमें, अ, एक स्कूपर कह रहे हैं कि इसकी जो रेटिंग है टेन में से वो सिक्स टू सेवन है। अब सिक्स टू सेवन की अगर हम लोग रेटिंग बात करें आउट ऑफ टेन की, तो ये मिक्स्ड से पॉजिटिव की तरफ है, यानी जो सबसे ज़्यादा नेगेटिव रिस्पॉन्स निकल के आया भी है टेस्ट स्क्रीनिंग का वो सिक्स से सेवन आउट ऑफ टेन के दरमियान है। तो मेरे ख्याल से ये पॉजिटिव न्यूज़ ही है एक तरीके से कि टेस्ट स्क्रीनिंग जो है वो उसके रिव्यूज़ पॉजिटिव निकल रहे हैं। दूसरी चीज़ जो बहुत इंटरेस्टिंग पता चली है वो है मूवी का रन टाइम। मूवी का जो रन टाइम है वो लगभग ढाई घंटे का है। ना बहुत ज़्यादा शॉर्ट मूवी है दो घंटे की और ना बहुत ज़्यादा लंबी है बैटमैन की तरह तीन घंटे की। अब शॉर्ट मूवी होती उससे प्रॉब्लम ये होती डॉक्टर स्ट्रेंज टू की तरह उसका हाल होता कि बहुत से ऐसे कॉन्सेप्ट थे जो सही से एक्सप्लेन ही नहीं किए गए ऑडियंस को। लेकिन तीन घंटे अगर रॉबर्ट पैटिंसन की बैटमैन जितनी कर दी जाती उसकी वजह से बॉक्स ऑफिस पे थोड़ा सा इफेक्ट होता कि शोज कम चलते, लेकिन ढाई घंटे का जो अगर रन टाइम है इसका तो मेरे ख्याल से परफेक्ट रन टाइम है। और एक और चीज़ गाइस, कुछ ट्रेड एनालिस्ट के हिसाब से Flash Movie की इतनी ज़्यादा टेस्ट स्क्रीनिंग क्यों हो रही है, वो मूवी तो जून में आने वाली है तो इतनी ज़्यादा टेस्ट स्क्रीनिंग क्यों हो रही है? तो कुछ ट्रेड एनालिस्ट और मेरा भी ये ओपिनियन है कि शायद Flash Movie की जो रिलीज डेट है उसको चेंज किया जा सकता है एक्वामैन टू के साथ। शायद एक्वामैन टू को जून में पुश कर दिया जाए और Flash Movie को मार्च में लाया जाए। मैंने कुछ वीक्स पहले एक वीडियो बनाया था, आप लोगों को याद होगा, जिसमें मैंने आपको ये बताया था कि Michael Keaton दरअसल अब क्योंकि हम जानते हैं डीसी एक्सटेंडेड यूनिवर्स के वो मेन बैटमैन हैं, तो वो एक्वामैन टू में कैमियो करने वाले थे। अब Flash Movie जो है वो एक तरीके से लॉन्च पैड है डीसी मल्टीवर्स के लिए, और अब जो डीसी की मूवीज आएंगी वो पूरे तरीके से कंटिन्यूटी में रहेंगी, यानी कि जो यूनिवर्स बिखरा हुआ था वो अब एक तरीके से शेयर्ड यूनिवर्स का हिस्सा रहेगा और एक मूवी दूसरे मूवी को हिंट भी करेगी। ये वार्नर ब्रदर्स के आगे का प्लान है। तो हो सकता है कि Flash को थोड़ा सा पहले पुश कर दिया जाए, उसके वीएफएक्स अगर जल्दी कंप्लीट हुए जा रहे हैं तो शायद वो एक्वामैन टू के पहले रिलीज हो जाए। अगर ऐसी रिलीज हो रही है Flash पहले तो I think ये बहुत गुड न्यूज़ है, क्योंकि आप जानते हैं ना कि एक हाइप बन जाता है, मूवी अगर पीछे पुश होती रहती तो एक तरीके से नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ता है मूवी पे। लेकिन बहरहाल गाइज ये जो भी इंफॉर्मेशन निकल के आई है रन टाइम को लेके और अर्ली स्क्रीनिंग के रिस्पॉन्स को लेके, और शायद Flash Movie प्रीपोन भी कर दी जाए, तो ओवरऑल एक पॉजिटिव न्यूज़ ये दिख रही है डीसी के फ्यूचर के लिए। तो गाइज आपका क्या कहना है कि इन Scoopers के बारे में, प्लीज़ कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए और डीसी अपडेट्स के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thank you.